नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। आज हम नई दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में हैं। आज पाँच तारीख है, पाँच जनवरी, और आज ही के दिन तीन साल पहले यहाँ इस यूनिवर्सिटी में छात्रों और शिक्षकों पर अटैक हुआ था। जहाँ हम खड़े हैं इसके बिल्कुल बगल में छात्रों और शिक्षकों ने अपना विरोध प्रदर्शन बुलाया है, क्योंकि उनकी मांग है कि पूरे मामले में न तो दिल्ली पुलिस ने अभियुक्तों की निशानदेही की, न ही उन्हें गिरफ्तार किया।
देखिए, इस बात को पर्सनली नहीं आ, लेना है, लेकिन फिज़िकल चोट जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पर्सनली झेला, प्रोफेसर्स ने झेला, सुचरिता मैम ने, वो एक बात है। लेकिन दुख इस बात का है कि एक नेशनल कैपिटल के अंदर, एक यूनिवर्सिटी के अंदर गुंडे घुस जाते हैं, वो मारपीट कर लेते हैं। मेरे जगह वो कोई और हो सकता था, एक टीचर के जगह और कोई टीचर दूसरा हो सकता था। बात एक इंसान का नहीं है, बात है कि किस तरीके से एक प्रशासन खुले तौर से इस बात को हमारे सामने बोल देना चाह रहा है कि हम लोग कुछ नहीं करेंगे, आप कुछ भी कर लो। एक तरीके से बोल रहा है कि जो गुंडे घुसे हैं हम उनको पूरा शील्ड करेंगे। और ये देखा भी गया कि आरएसएस द्वारा नियुक्त जो टीचर्स आज के समय पे JNU के नाम पे यहाँ पे बैठे हुए हैं, उन्होंने अपने घर के अंदर रॉड्स रखना, हॉकी स्टिक्स रखना, डंडे रखवाना, हेल्प करना गुंडों को, उन्होंने तमाम सारी चीज़ें की कि वो गुंडों को हेल्प करके यहाँ पे अटैक करवा पाए। लेकिन उसी दौर में हमने देखा हमारे जो वाइस चांसलर है उन्होंने एक शब्द भी इसके लिए नहीं बोला, इस इंसिडेंट को कभी कंडेम नहीं किया। दुख की बात यह है कि आज के समय पे सिर्फ JNU में हमें फिर भी पता है कि ये बात बाहर आ रही है, बहुत सारी ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे हर दिन इस तरीके का माहौल बनाया जा रहा है, लेकिन वो मीडिया तक या किसी आ, मतलब लोगों तक पहुँच नहीं पा रही है। तो दुख इस बात की है कि हमारे देश के अंदर डेमोक्रेसी को ख़त्म किया जा रहा है, स्टूडेंट डेमोक्रेटिक राइट्स को ख़त्म किया जा रहा है, लेकिन आ, जो हम देख रहे हैं, जो हम कोर्ट से या लॉ लीगल चीज़ों से हम लोगों को अपेक्षा होती है कि वहाँ से कुछ हमें मिलेगा, हमारे प्रशासन से कुछ मिलेगा, रिलीफ मिलेगा, वो किसी भी तरीके से हमें इस समय पे नहीं मिल पा रहा है।
देखो, हम लोग बहुत होपफुल तो नहीं था कि हमें बहुत जल्दी जस्टिस मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से एक अटैक हुआ तब पुलिस भी था उधर पर कोई एक्शन नहीं लिया गया, और उसके बाद भी जिस स्टूडेंट्स के ऊपर अटैक हुआ उन्हीं को, इन्हीं का नाम एफआईआर में आया, उन्हीं के ऊपर केस करने का बात हो रहा था। तो आज भी वो लड़ाई हमारे अंदर जिंदा है कि आज भी JNU को जस्टिस नहीं मिला है। और ये बहुत शर्मनाक बात है कि जिसके ऊपर अटैक हुआ है, दिल्ली पुलिस और पूरा ये जो सिस्टम है वो मिलके उन्हीं को अटैकर्स बनाने की कोशिश किया गया है। बट आज भी हम लोग यही डिमांड लेके जा रहे हैं कि क्योंकि हम लोग देखें कि जिस तरीके से उस पाँच जनवरी का इंसिडेंट में जो परपेट्रेटर्स थे उनको अरेस्ट ना या उनको ऐसे ही फ्री छोड़ने के कारण जिसके बाद लगा जो इम्प्यूनिटी उनको दिया गया, उसके वजह से बार बार फिर से इस कैंपस में वायलेंसेस का वायलेंस का बहुत सारा इंस्टेंस हुआ। वो पिछले साल भी हुआ, उसके पहले पैंडमिक के दौरान भी हो रहा था और अभी भी जिस तरीके से abvp के बहुत सारे एक्टिविस्ट जिस तरीके से हमें धमकियाँ देते हैं कि वायलेंस की धमकियाँ देते हैं और ये पूरा वही इम्प्यूनिटी जो उस समय पे भी दिया गया उसी से आता है।
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, जब से सरकार 2014 में इस देश के अंदर आई, तब से एक सीरीज़ ऑफ अटैक्स इस देश के जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं या डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, उन सारे इंस्टीट्यूशंस पे हुआ। अगर मैं जहाँ तक सबसे पहला इंसिडेंट रिकॉल करता हूँ तो वो आईआईटी मद्रास में हुआ और उसके बाद फॉलोड बाय कई अलग अलग इंस्टीट्यूशंस में आ, क्या बोलते हैं एक तरीके से अटैक हुआ। उसी के सिलसिले में 2016 का भी आपको याद होगा एक अटैक हुआ। और जब मोदी सरकार इसमें कामयाब नहीं हो पाई, जब भाजपा यूनिवर्सिटीज़ को पूरी तरीके से ख़त्म करने में कामयाब नहीं हो पाई, तो हम देखते हैं कि वो दूसरी रणनीतियों को अपनाती है, जैसे कि फ़ी हाइक करती है, nep लाती है या बैक डोर से एंट्री करके ऐसे अपने पपेट्स को बैठा देती है, वीसीज को बैठा देती है, जो इंस्टीट्यूशंस को या अकेडमिक स्पेस को पूरी तरीके से ख़त्म कर दे। वो अकेडमिक स्पेसेस को ख़त्म क्यों करना चाहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। वो अकेडमिक स्पेसेस को इसलिए ख़त्म करना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पे वो क्रिटिकल माइंड्स तैयार हो रहे हैं जो कि आपके एंटी स्टूडेंट, एंटी पीपल, जो आपका एक तरीके का पॉलिसीज़ हैं उसके खिलाफ वो वोकल होके बोल रहे हैं, उसके खिलाफ वो जान रहे हैं कि आप जो हमारा टैक्स का पैसा है वो हमको, जब आप हमको सब्सिडी के रूप में दे रहे हैं तो आप बोल रहे हैं कि हम आपके ऊपर एहसान कर रहे हैं, रेवड़ी कर रहे हैं। ये रेवड़ी कल्चर नहीं है, ये हम बोलने की हिम्मत रखते हैं और हम जानते हैं कि आप अगर आप कोई सब्सिडी दे रहे हैं तो हमारे पैसे दे रहे हैं। तो ये जो एक पूरा का पूरा मोदी सरकार का एक एक तरीके का युद्ध है एक एकेडमिक स्पेसेस को तबाह करने का, उस सिलसिले में जो JNU स्टूडेंट्स एक साथ खड़े होकर के उस अटैक को पूरा एकदम पीछे फेंक दिया, इसको हमें याद करने की ज़रूरत है कि स्टूडेंट्स का स्पिरिट यूनाइटेड है इस तरह के इंस्टीट्यूशनल मर्डर्स के खिलाफ, इस तरह से डेमो इस तरह का डेमोक्रेटिक स्पिरिट को ख़त्म करने के खिलाफ इंस्टीट्यूशंस हमेशा स्टूडेंट्स हमेशा आगे हैं। और आप देख सकते हैं जगह जगह पर जहाँ जहाँ पे सरकार ने इस तरह के दमन करने की कोशिश की, स्टूडेंट्स ने हल्की हो चाहे जित बड़ी आवाज़ में, चाहे जितनी भी जितनी क्षमता हो सके उनसे, उस क्षमता में उन्होंने क्या बोलते हैं उस पर आ, उनको पीछे ढकेलने की कोशिश की। इसीलिए हमें बार बार रिमेंबर, हमें याद करने की ज़रूरत है कि सरकार हमारी कोई चहीती सरकार नहीं है, हमारी हमार हमारी भलाई की सरकार, ये हमारी भलाई नहीं चाह रही है।
कई कोई भी संघर्ष होता है तो उस संघर्ष को हम लोग इस तरह नहीं मापते कि कितनी जीत हुई कितनी हार हुई। हम लोग उस संघर्ष को, संघर्ष ही हमारी जीत है। कि हम खड़े होते हैं एक ऐसी ताकत जहाँ पर पुलिस है, जहाँ पर उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन है, शासन प्रशासन सब कुछ है उनके पास, इवन कि गोदी मीडिया भी उनके पास है जो कि पूरी तरह JNU को एक गलत छवि JNU की दिखाने में व्यस्त रहता है। ऐसे उसमें भी JNU का स्टूडेंट आज भी देख रहे हो कि उनके खिलाफ खड़ा है और फी हाइक जैसे मुद्दे को रोल बैक करवाया एडमिनिस्ट्रेशन से, और आज भी उसी स्ट्रेंथ के साथ JNU और JNU का सारा स्टूडेंट खड़ा हुआ है। कभी भी कोई भी इस तरह की पॉलिसी लाएंगे तो उसके खिलाफ JNU लड़ेगा। रही बात उन पे एक्शन क्या हुआ, तो हमें इनसे किसी तरह का एक्शन एक्सपेक्ट नहीं है इस तरह के एडमिनिस्ट्रेशन से और इस सरकार से, स्पेशली जो खुद ही उसका पार्ट है, उसे हम क्या ही एक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक्सपेक्ट करते हैं जनता से। वो जनता देख रही है कि यहाँ पर एक फीमेल स्टूडेंट को जो कि JNU की प्रेसिडेंट है उन पर अटैक होता है और 39 स्टूडेंट, ये फिगर बड़ा है कि 39 स्टूडेंट हॉस्पिटलाइज होते हैं, 36 स्टूडेंट आपके एम्स हॉस्पिटल पहुंचते हैं और बाकी तीन जाते हैं सफदरजंग जो क्रिटिकल कंडीशन में होते हैं। इतने लोगों पर क्या सेल्फ डिफेंस में abvp हमला कर रहा था?
आज लगभग तीन साल हो गए हैं इस घटना को, और ऐसा नहीं है कि एविडेंसेस नहीं थे, वीडियो फुटेज थी और कई मीडिया जो चैनल्स थे उन्होंने स्टिंग ऑपरेशंस किए और कई जो यहाँ के जो कल्प्रिट्स थे उन्होंने ये एक्सेप्ट भी किया ऑन रिकॉर्ड कि हाँ हमने मारा है, लेकिन उन पे भी कुछ कार्रवाई हुई नहीं है। तो इससे एक देखा जा सकता है कि जो जो यूनिवर्सिटी स्पेसेस होते हैं जहाँ से नए नए आइडियाज़ निकल कर आते हैं, जहाँ नए नए आइडियाज़ का जन्म होता है, उस तरीक उस चीज़ को धीरे धीरे ख़त्म किया जा रहा है। अभी भी स्टूडेंट्स में दहशत है अंदर ही अंदर। ऐसा नहीं कि स्टूडेंट्स चाहते नहीं है कि हम डिस्कशन ना करें, नई चीज़ें डिस्कस ना करें, लेकिन कहीं ना कहीं एक डर होता है कि वो स्थिति पैदा ना हो जाए फिर से। तो एक सबकॉन्शियस फियर लोगों में वो डेवलप हो गया है उस घटना के बाद। मैं इस तरीके से इस चीज़ को देखता हूँ।
आज के समय पे अगर इतने सारे स्टूडेंट्स जो पिछड़े तबके से आते हैं, अपनी हायर एजुकेशन, ये एक अफोर्डेबल एजुकेशन को कंटिन्यू कर पा रहे हैं, उसका मॉडल है एक पब्लिक एजुकेशन, सार्वजनिक शिक्षा। और हमें इस बात को दोहराने की जरूरत नहीं है। कुछ किलोमीटर दूर अशोका यूनिवर्सिटी है, कुछ किलोमीटर दूर शारदा यूनिवर्सिटी है, इन तमाम सारे, और कुछ किलोमीटर दूर आईआईटी है, आ, हम लोगों को पता है दिल्ली यूनिवर्सिटी है। इन तमाम सारी यूनिवर्सिटीज़ का फीस स्ट्रक्चर हम लोग उठा के देखते हैं। हम बहुत सारे लोग, शायद बहुत सारे यहाँ पे स्टूडेंट्स होंगे जो पढ़ के आए हैं, पढ़ना चाहते थे, लेकिन वो फीस स्ट्रक्चर को देखते हुए बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सपना भी नहीं देख पाते कि वो हायर एजुकेशन में जा।
हम लोग उसी समय पे देख पा रहे हैं कि कई सारे कैंपसेस के अंदर किस तरीके से हर दिन के नाते स्कॉलरशिप्स ख़त्म की जा रही, फ़ीस की बढ़ोतरी हो रही है। और फीस की जो बढ़ोतरी JNU के अंदर तीन साल पहले हुआ था वो सिर्फ JNU की घटना नहीं थी उस समय पे भी, आज के समय पे भी वो सिर्फ JNU तक सीमित अंडरस्टैंडिंग नहीं है। जब nep को लागू किया जा रहा है, हम लोग देख पा रहे हैं वही abvp के लोग कुछ दिन पहले की बात है, एक लेटर एप्लीकेशन देते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में और ये बोलते हैं कि nep 2020 जो पास हुआ है उसको लागू करवाया जाए हर एक कैंपस में। और nep का लागू होने का मतलब है सही मायने में प्राइवेटाइजेशन को हर एक कैंपस के अंदर ढकेल देना। उसी प्राइवेटाइजेशन को, जिस प्राइवेटाइजेशन की वजह से आने वाले समय में बहुत सारे पब्लिक एजुकेशन की जो मॉडल है वो ख़त्म हो जाएगी। JNU तब भी वो लड़ाई अपने लिए नहीं कर रही थी, JNU तब भी वो लड़ाई सिर्फ अपने हॉस्टल फ़ी के साथ साथ इस बात को देश भर में सारे लोगों तक पहुंचाने के लिए कर रही थी कि अगर शिक्षा संस्थान, सार्वजनिक शिक्षा संस्थान को हम लोग बचा नहीं पाएंगे आज के दौर में, तो आने वाले समय में जो बच्चे ये शिक्षा संस्थानों में आएंगे वो यहाँ पे पढ़ नहीं पाएंगे।
आज के समय पे भी जिस तरीके से आईआईटी हो या फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो या फिर बीएचयू या तमाम इन तमाम यूनिवर्सिटीज़ में किस तरीके से एक फ़ी हाइक और एक अटैक हो रहा है, उन सब में हमें यही है कि एक इन सम, इन सारे चीज़ों, इन सारे स्ट्रगल्स में इस देश के स्टूडेंट्स जो है वो एक साथ लड़ा है और आज भी लड़ रहा है। अभी कुछ हफ्तों के पहले की ही बात है कि किस तरीके से इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उनके ऊपर एक, जैसे हमारे ऊपर अटैक हुआ था, जिस तर, उसी तरीके से उसी उस यूनिवर्सिटी का भी स्टूडेंट्स के ऊपर अटैक हुआ। और जहाँ तक JNU का बात है, JNU में उस दिन उस दिन से पहले भी abvp जो है वो बार-बार यही कोशिश कर रहे थे कि हमारा जो प्रोटेस्ट है, हमारा जो एक यूनाइटेड स्ट्रगल था वो किस तरीके से तोड़ा जाए।
तो यही सवाल, इसको अगर लार्जर पिक्चर में हम लोग देखते हैं तो सीधे हमें समझ में आता है कि कुछ लोगों को एकदम से डायरेक्ट किया गया होगा कि हमारे जो प्यादे हैं, प्यारे हैं जगदीश कुमार, इनको आप लोग बचाओ और बचाने के बाद फ़ी हाइक को यहाँ लागू करवाओ, क्योंकि देश में ये पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी का एक कॉन्सेप्ट है JNU. इस कॉन्सेप्ट को अगर ख़त्म करना है तो पहले यहाँ पर फ़ी हाइक इतना करो कि ये देश की सबसे महंगी यूनिवर्सिटी बन जाए। और इसी को यहाँ के स्टूडेंट ने रेजिस्ट किया, JNU का रेजिस्टेंस, इसीलिए आज हम लोग उसको याद कर रहे हैं और ये चेतावनी दे रहे हैं कि जो भी अथॉरिटीज़ हैं किसी भी कैंपस में कहीं भी, चाहे वो इलाहाबाद में जो अभी चल रहा है फ़ी हाइक के खिलाफ मूवमेंट, उन सारे मूवमेंट से हम लोग कनेक्ट करके लड़ाई हमेशा लड़ते रहेंगे और एडमिनिस्ट्रेशन को, सरकार को ये बताएंगे कि हम एग्जिस्ट करते हैं।